बड़ी ख़वर ब्रेक नोस सामलेकर का अच्छी जिहां दोस्तमाब क्वतागाने की कोरोना तांडप के बीज बिहार में क्या लगेगा संपूर लोगडॉन सीएम नितिस कुमान ने कही ये बड़ी बात है जाने है पुरी जानकारी तो दोस्तों पुरी जानकारी वीडियो मताएंगे कि देश में दोस्तों फिर से छुछ से लौकडॉन लगेगा फिर नहीं इसली वीडियो के एंड को देखना है बिल्कुल भी स्किप निकना दोस्त वीड़ो को सुरू पड़ते हैं देश में कोरोना का तांडव लगातार जारी है कोवीट से संक्रमित मामले तेजी से बढ़ रही है जीहां दोस्त बिहार में भी कोवीट का बिलास्ट जारी है यही कारण है कि कोवीट से लोगडाउन लगेगा जीहां दोस्त फिर्ती बंदो को कड़ा कर दिया जाएगा इसे लेकर मंगलवार को क्रिस्मिस मैनेजमेंट गुरूप की वैठक के बार निल्ड़ा लिया जाएगा जीहां दोस्तो ग्यात हो कि बिहार में भी कोरूना के मामले बड़ी ही तेजी से बढ़ रही हैं जिससे सरकार के चिंता वड़ गई है राज्य में कोविट के कारण पैदा हुए हालात के बीच सीम नितिस कुमार ने कहा कि मैंने अफसरों को पूरी इस्तदी की समिक्चा करने के लिए कहा है राज्य में कितनी पावन्दिया लगानी हैं इसे लेकर कर निल्ड़ा होगा जीहां दोस्तो साथ साथ माप को बता दें कि बहीं बिहार में भी 15 से 18 साल के बच्चों के लिए आज से कोविट बैक्सीनेशन की सुरूरात हुई मुक्यमंत्री नितिस कुमार ने बैक्सीनेशन सेंटर में बैक्सीनेशन ड्राइब की सुरूरात की साथ ही उन्होंने कहा कि बिहार में भी 15-18 बर्स के बच्चों को बैक्सिन देने की सुरुआत हो गई है यह कार्रे अब तेजी से होगा जी हाँ दोस्तों जिसके बाद उन्हें 26 जन्वरी 2022 तक अपने संबंदित स्कूलों का दोरा करने की आवसकता नहीं होगी टास के फोर से 26 जन्वरी 2022 से कुछ दिन पहले इस्तती की समिक्चा करने के लिए फिर से बैटक करेगा ताकि भविस्थे की कारवाई पर निरले लिया जा सके अधिकारी ने यह भी कहा कि गोबा में जल्द ही रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक रात का कर्फियू लागू कर दिया जाएगा उन्होंने कहा सरकार रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक रात का कर्फियू भी लागू कर रही है जी हम दोस्तों आदे से आज रात या कल होगा घर के अंदर होने वाले कारे मिक्रो पर भी पावन्दिय लगाई जाएंगी तो दोस्तों को वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लैक और स्क्रिन ना भूलें और रोजन ऐसे ही नीनी बोड़ देखने के लिए आप हमारे उटूप चैनल टेक कंपने हिंदो को अभी सब्सक्रेब करें जो पासी बेले को दबा देजिए जी हां दोस्तों आप से भी को अपने केमती समय देन को धन्यबाद आपके दिने तुस्ब हो